Welcome back to my YouTube channel Galaxy Classes PNJ. आप सभी का हमारे YouTube channel Galaxy Clasess PNJ में स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक व शेयर करें। धन्यवाद। प्यारे दोस्तों, आज हम इस वीडियो में दो घनिष्ठ मित्रों की कहानी सुनेंगे जिसमें दोनों अपनी बुद्धि बल एक दूसरे पर आजमाते रहते थे। अब दोनों में एक शर्त रखी जाती है जिसमें देखें व सुने कि क्या शर्त थी और परिणाम क्या निकला। चलिए प्रारंभ करें। सुबुद्धि व कुबुद्धि एक घनिष्ठ मित्र थे। वे दोनों हमेशा एक दूसरे से बेहतर बनने की कोशिश करते रहते थे। एक दिन कुबुद्धि ने अपने पेड़ पर एक आम उगते हुए देखा। उसने उसे नीचे गिराया, एक कपड़े में लपेटा और सुबुद्धि के आने का इंतजार करने लगा। जब सुबुद्धि आया तो कुबुद्धि उसे बुलाया। मेरे पास आपके लिए एक पहेली है, कुबुद्धि ने कहा। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस कपड़े में कौन सा फल लपेटा हुआ है? यदि आप सही अनुमान लगाते हैं तो आप मेरे घर से कोई भी ऐसी चीज ले सकते हैं जिसे आप अपने दोनों हाथों से ले जा सकें। और यदि असफल होते हैं तो मैं आपके घर आऊंगा और कुछ ले जाऊंगा। ठीक है, सुबुद्धि ने कहा। वह हमेशा कुबुद्धि के साथ अपनी बुद्धि का मिलान करने के लिए तैयार रहता है। अमरूद ही होगा। नहीं, कुबुद्धि ने कहा। मैं आपको दो और अनुमान दूंगा। सुबुद्धि ने कहा, यह शायद शरीफा का मौसम है। ये शरीफा होना चाहिए। अंतिम अनुमान, अनार। आप असफल हो गए, कुबुद्धि ने कहा और विजयी होकर आम को खोल दिया। सुबुद्धि ने कहा, मैं घर जाऊंगा और आपकी यात्रा की तैयारी करूंगा। आप आधे घंटे में आओ। जी ठीक है। तीस मिनट बाद कुबुद्धि सुबुद्धि के द्वार पर पहुंच गया। घर में पहुंचने के बाद उसने हर तरफ देखा। धातु की एक वस्तु उसकी नजर में आई और उसने ऊपर देखा तो छत पर एक संदूक था। मुझे सच सच बताइए, उसने सुबुद्धि से कहा, क्या उस संदूक में कोई मूल्यवान वस्तु है? हाँ, सुबुद्धि ने कहा, इसमें मेरे सारे पैसे और मेरी पत्नी के अधिकांश गहने हैं। मुझे लगा कि मैंने इसे अच्छे से छुपाया है। आपको इसे कवर करना चाहिए था। कुबुद्धि ने प्रसन्नतापूर्वक कहा, अब यद्यपि यह आपके घर के बाहर है, फिर भी यह आपके घर का हिस्सा है और मैं इस पर दावा कर सकता हूँ। आपको पहले इस पर अपना हाथ रखना होगा। याद रखें, आप मेरे घर से केवल एक ही चीज ले सकते हैं। एक ही काफी है, कुबुद्धि ने कहा। वह साहपूर्वक सुबुद्धि के घर में गया, एक सीढ़ी लाया और उसे छत के सामने रख दिया और सुबुद्धि से कहा, कृपया इसे मेरे लिए हटा दें। फिर सुबुद्धि ने कहा कि कीमती सामान बचाने के लिए मुझे आपको धन्यवाद देना चाहिए। आप मेरा कीमती सामान मुझे छोड़ रहे हैं। कुबुद्धि ने हैरान होकर कहा, आपको क्या लगता है मैं आपको अपना कीमती सामान रखने दूंगा? तब सुबुद्धि ने मुस्कुराते हुए कहा, हम सहमत थे कि आप केवल वही चीज ले जा सकते हैं जिसे आप अपने दोनों हाथों से ले जा सकते हैं, और आपने सीढ़ी पार कर ली है। इस प्रकार सुबुद्धि के आगे कुबुद्धि की नहीं चली और उसका सामान बचा रह गया। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें तथा इस वीडियो को बढ़ावा देने हेतु शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए प्रणाम व नमस्कार।